तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MPTET varg 3 patrata Pariksha 2024 अति संभावित प्रश्नों की सीरीज का प्रैक्टिस सेट नंबर 18। यानी इससे पहले हम 17 वीडियो अपलोड कर चुके हैं, जिसमें 4 वीडियो सीडीपी की हैं, 5 वीडियो ईवीएस की अपलोड की हैं, 2 से 3 वीडियो मैथ pedagogy की अपलोड की हैं, एक वीडियो इंग्लिश pedagogy की भी हमने अपलोड की है। तो कल हमने इंग्लिश की वीडियो अपलोड की थी, आप लोग थोड़ा उसको जा करके अच्छे से देखिए और बताइए कि कैसी लगी आपको वीडियो। जो भी इंग्लिश वाले हैं वो वीडियो जा करके देख सकते हैं। बाकी इसके बाद में आज शाम को सीडीपी की वीडियो फिर से आने वाली है, ठीक है। तो ये अति संभावित प्रश्नों की सीरीज हम लेकर के चल रहे हैं। अगर आप इतना भी कर लेते हैं तो आप आराम से इस एग्जाम को क्वालिफाई कर जाएंगे, 90 नंबर आपके आराम से आ जाएंगी। प्लेलिस्ट हमने अलग से बना दी है, MPTET फ्री क्लासेज के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। जितनी भी वीडियो हम MPTET 2024 की अपलोड कर रहे हैं वो सारी वीडियो उसी प्लेलिस्ट में जा रही हैं, तो एक बार जा करके आप वो प्लेलिस्ट पूरी देख लीजिएगा और अंत तक देखिएगा। आपके एग्जाम तक लगातार हम ये सीरीज लेकर के चलने वाले हैं और एग्जाम एनालिसिस भी पर डे हर शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस भी हम आपका करवाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल भी दबा लीजिए, जिससे कि जितनी भी वीडियो अपलोड हो उनका नोटिफिकेशन भी आप तक सही समय पर पहुंच सके। तो आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। एक एक प्रश्न के बारे में डिटेल में आपको जानकारी देते हुए आगे बढ़ेंगे। 30 प्रश्न इसमें हम लेकर के आए हैं। 30 में से आपके कितने नंबर आते हैं कमेंट बॉक्स में लास्ट में कमेंट कीजिएगा। आप चाहें तो हर प्रश्न में अपना कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, एक पारिस्थितिकी तंत्र में जुड़ी खाद्य श्रृंखलाएं मिलकर के क्या बनाती हैं जिससे पारिस्थितिकी संतुलन स्थापित होता है। जो भी खाद्य श्रृंखला होती है, खाद्य श्रृंखलाएं जितनी भी हैं अपने वातावरण में, वो मिलकर के क्या स्थापित करती हैं जिससे कि जो आपका पारिस्थितिकी संतुलन है वो बना रहता है। जलचक्र बनाती हैं, उल्टा पिरामिड बनाती हैं, खाद्य जाल बनाती हैं या फिर पिरामिड बनाती हैं। आइए आंसर देखते हैं। प्रश्न का सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी है, यानी खाद्य जाल का निर्माण करती हैं। हर तरह की खाद्य श्रृंखलाएं मिलकर के एक खाद्य जाल का निर्माण करती हैं जिससे पारिस्थितिकी संतुलन बना रहता है। संतुलन कैसे बनता है सर? तो देखिए, जो घास होती है उस घास को आपका मेढक खा लेता है, या बकरी मान लीजिए बकरी खा लेती है। अगर बकरी घास को नहीं खाएगी तो पूरे विश्व में घास ही घास हो जाएगी। यानी संतुलन बनाने के लिए बकरी जो है वो घास को खा लेती है। बकरी को खा लेता है शेर। अगर बकरी को शेर नहीं खाएगा तो समझ लीजिए पूरा बकरी ही बकरी पूरे विश्व में हो जाएंगी। इस तरह से संतुलन बना रहता है, ठीक है। तो इसी तरह की सभी खाद्य श्रृंखलाएं मिलकर के एक खाद्य जाल का निर्माण करती हैं जिससे वातावरण का संतुलन बना रहता है। देखिए खाद्य जाल क्या होता है। खाद्य जाल किसी पारिस्थितिकी तंत्र में मौजूद विभिन्न जीवों के बीच भोजन संबंधों को दर्शाने वाला एक आरेख है, इसे ही हम खाद्य जाल कहते हैं। जैसे अगर मेढक को सांप नहीं खाएगा तो मेढक ही मेढक पूरे विश्व में हो जाएंगे, ठीक है। सांप को बाज नहीं खाएगा तो सांप ही सांप हो जाएंगे। इस तरह से ये खाद्य श्रृंखलाएं चलती रहती हैं और आपके वातावरण में संतुलन बना रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर 2, खनन में शामिल प्रमुख पर्यावरणीय मुद्दे निम्नलिखित में से कौन से हैं? अगर खनन होता है, कहीं पर खुदाई चल रही है, तो बताइए इनमें से पर्यावरणीय मुद्दे कौन कौन से हैं, पर्यावरण पर किस तरह का इफेक्ट पड़ता है खनन का।
जंगल ह्रास और पारिस्थितिकी का विघटन, भारी वर्षा, उर्वरता या फिर जैव निम्नीकरण, किस तरह से खनन का असर पर्यावरण पर पड़ता है? आंसर की बात करें, सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है, जंगल का ह्रास होता है और पारिस्थितिकी तंत्र का विघटन होता है। अगर जंगल काटे जाएंगे तो आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाएगी वायुमंडल में और हमको सांस लेने में दिक्कत होगी, यानी पर्या जो आपका पारिस्थितिकी तंत्र है उसका विघटन होगा, उसकी कमी होगी और उसको ह्रास होगा। ठीक है, तो खनन करने से जंगलों का नाश हो रहा है और पारिस्थितिकी तंत्र का विघटन हो रहा है। देखिए सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए है। देखिए खनन कार्यों से जंगल की हानि होती है जिससे पर्यावरण संतुलन बिगड़ता है। अभी अभी आपने सुना होगा मध्य प्रदेश में एक जंगल है, अब उसका नाम ध्यान में नहीं आ रहा है, वो बता रहे हैं कि जो पन्ना और रीवा वाले क्षेत्रों में है वो जंगल, तो बता रहे हैं कि वो जंगल साफ किया जा रहा है, उसके नीचे बहुत सारा जो है हीरा दबा पड़ा है, अभी आइडिया लगाया जा रहा है। अब मात्र एक आइडिया के बल पर आप इतने घने जंगल को साफ करना चाहते हैं। बक्साहा जंगल करके है कुछ, आपको पता हो तो कमेंट में करना, ठीक है, बक्साहा करके जंगल है, उसको ख़त्म करना चाहते हैं, तो इससे क्या होगा, पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ेगा, क्योंकि अगर पेड़ कट जाएंगे तो हमें ऑक्सीजन नहीं मिलेगी और कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषण नहीं कर पाएंगे पेड़, जिससे कि पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन है, भारत में हिम तेंदुओं की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में पाई जाती है? देखिए ईवीएस एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपसे कुछ भी पूछ सकते हैं, वो आपसे स्टैटिक जीके पूछ लेंगे, आपसे हिस्ट्री के प्रश्न पूछ लेंगे, आपसे पॉलिटी के प्रश्न पूछ लेंगे, हालांकि पूछेंगे सिंपल प्रश्न ही, लेकिन ईवीएस में पूछेंगे क्योंकि प्रीवियस ईयर के पेपर उठाकर आप देखिए इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। PYQ, हम इसमें PYQ भी कवर कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को भी कवर कर रहे हैं, और जो लेटेस्ट प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, रिसेंट जो एग्जाम हुए हैं उनके प्रश्नों को भी कवर कर रहे हैं। ठीक है, करंट अफेयर को भी हम साथ में लेकर के चल रहे हैं, तो इसलिए यह वीडियो सीरीज आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कितना भी कठिन पेपर बना ले आप आसानी से क्वालिफाई कर जाएंगे, यही हमारा प्रयास है। तो इसको शेयर जरूर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों के पास में और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो हिम तेंदुओं की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है? असम में, हिमाचल में, उत्तराखंड में या फिर सिक्किम में? आंसर की बात करें, सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है, हिमाचल प्रदेश में हिम तेंदुए सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं। देखिए तो पाँच साल के वैज्ञानिक आकलन से पता चला है कि हिमाचल प्रदेश में पचहत्तर हिम तेंदुए हैं जो भारत में सबसे ज़्यादा हैं। तो पचहत्तर हिम तेंदुए हिमाचल प्रदेश में पाए जाते हैं, जिनमें कि पूरे भारत की बात करें तो सबसे ज़्यादा हिम तेंदुए हिमाचल में ही पाए जाते हैं। देखिए अगला ये आपका करंट अफेयर का प्रश्न है। देखिए हॉक प्रणाली किस राज्य से संबंधित है? अब ये हॉक प्रणाली क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है, पूरी जानकारी आपको हम देने वाले हैं। कर्नाटक की, उत्तर प्रदेश की, जम्मू कश्मीर की या फिर आंध्र प्रदेश की। तो हॉक प्रणाली किससे संबंधित है? आंसर की बात करें, सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कर्नाटक से संबंधित है हॉक प्रणाली। अब हॉक प्रणाली क्या है, आइए देख लेते हैं।
तो कर्नाटक ने, देखिए कर्नाटक ने wild life trust of India के साथ मिलकर के hostile activity watch kernel system launch किया है। तो ये हॉक का फुल फॉर्म क्या है? Hostile activity watch kernel system, जिसे हॉक कहते हैं। इसका काम क्या रहेगा? तो देखिए यह वन्य जीव अपराध प्रबंधन के लिए विशेष सॉफ्टवेयर है, यानी कि वन्य जीवों के प्रति जो भी अपराध हो रहा है, जैसे कि अगर आप गेंडे की बात करेंगे तो गेंडे के आगे जो सींग लगी होती है वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली होती है, उसका जो है दवाइयों में उपयोग किया जाता है। तो गेंडे की सींगों का यहाँ पर एक तरह से कह सकते हैं उनको काट लिया जाता है, उनको हानि पहुँचाई जाती है। तो इस तरह से अगर जितने भी जंगली जीव हैं उनके ऊपर अगर कोई आ, मतलब कि अपराध किया जाता है या उनको उनको हानि पहुंचाई जाती है तो ये हॉक प्रणाली जो है वो उसमें काम करेगी। हॉक सिस्टम जो है वो उसका पता लगाएगा। जैसे कर्नाटक, आंध्र प्रदेश के जो क्षेत्र हैं वहाँ पर चंदन की तस्करी की जाती है, तो उसका पता लगाने के लिए भी हॉक प्रणाली का यूज किया जाता है। तो उम्मीद करते हैं हॉक प्रणाली के बारे में आपको सारी जानकारी पता चल गई होगी। अब आपसे पूछेगा हॉक प्रणाली किससे संबंधित है, तो आप बता देंगे भैया यह वन्य जीव अपराध से संबंधित एक सॉफ्टवेयर है। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में शुरू की गई भारतीय वन एवं लकड़ी प्रमाणन योजना की कार्यान्वयन एजेंसी कौन सी है? यानी जो ये योजना शुरू की गई भारतीय वन एवं लकड़ी प्रमाणन योजना, इसकी देखरेख कौन कर रहा है, कौन सी एजेंसी के द्वारा इसका जो है देखरेख की किया जा रहा है? आइए ऑप्शन देखते हैं। देखिए ऑप्शन की बात करें तो भारतीय वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान, भारतीय वानिकी अनुसंधान और शिक्षा परिषद या फिर भारतीय वन सर्वेक्षण, किसके द्वारा इसकी देखरेख की जा रही है? सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान के द्वारा इसकी देखरेख की जा रही है। देखिए तो भारत में स्थायी वन प्रबंधन और कृषि वन की प्रथाओं को प्रोत्साहित करने के लिए पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने भारतीय वन एवं लकड़ी प्रमाणन योजना शुरू की है। तो ये किसने शुरू की है? पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। तो देखिए आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा, यहाँ पर जो है आंसर में गड़बड़ी कर दी है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। ठीक है, तो भारतीय वन प्रबंधन संस्थान नहीं है, ये आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है, इसके द्वारा यह योजना शुरू की गई है। और किस लिए शुरू की गई है? तो स्थायी वन प्रबंधन और कृषि वन की प्रथा जो प्रथाएं चल रही हैं उसको प्रोत्साहित करने के लिए, जिससे वनों की रक्षा हो सके। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। एक बार फिर से सुन लीजिए, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर होगा। पीडीएफ में हम इसको सही करवा देंगे। क्वेश्चन नंबर छः देखिए, ये आपका रिसेंट करंट अफेयर का प्रश्न है। कंबलकोंडा वन्यजीव अभ्यारण्य जहां पूर्वी घाट प्राकृतिक व्याख्या केंद्र खोला जा रहा है, किस राज्य में स्थित है? तो कंबलकोंडा वन्यजीव अभ्यारण्य अभी हाल ही में यहाँ पर जो है आपका प्रकृति व्याख्या केंद्र खोला गया है। अब ये कंबलकोंडा किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक में या फिर तेलंगाना में? आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है, यानी आंध्र प्रदेश में कंबलकोंडा नामक वन्यजीव अभ्यारण्य है और यहीं पर जो है प्रकृति व्याख्या केंद्र खोला गया है। तो आइए देख लेते हैं इसका। देखिए तो पूर्वी घाट प्रकृति व्याख्या केंद्र कंबलकोंडा वन्यजीव अभ्यारण्य में खोला जा रहा है। यह आंध्र प्रदेश के पास विशाखापट्टनम में स्थित एक जंगल है। तो कहाँ पर? आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में यह एक जंगल है कंबलकोंडा, और यहीं पर जो है ये प्रकृति व्याख्या केंद्र खोला गया है। यह आपका करंट अफेयर का प्रश्न बन जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर सात, भारत में काला बाघ अभी हाल ही में चर्चा में रहे हैं, विशेष रूप से ये बाघ किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? तो काले बाघ अभी हाल ही में चर्चा में रहे हैं, काला बाघ कहीं कहीं देखा गया है, ठीक है। तो ये किस में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, किस अभ्यारण्य में? यही करंट अफेयर के प्रश्न हैं जो आपको फंसाएंगे और यही करंट अफेयर के भी प्रश्न हैं। अगर आप हमारे साथ लगातार बने रहेंगे तो ये जो लेटेस्ट करंट अफेयर के प्रश्न हैं ये हम आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य, Ranthambore tiger reserve, Simlipal tiger reserve या फिर सुंदरवन टाइगर रिजर्व। आइए आंसर देखते हैं कहाँ पर काले बाघ सर्वाधिक पाए जाते हैं। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में काले बाघों की संख्या सर्वाधिक देखी जाती है। देखिए तो 2022 की सरकारी आंकड़ों के अनुसार भारत में वर्तमान में 10 दुर्लभ काले बाघों की आबादी है, ठीक है। तो 10 ही बाघ बचे हैं, ये 10 ही बाघ बहुत महत्वपूर्ण हैं, जिन्हें मेलिनिस्टिक बाघ भी कहा जाता है। तो याद रखना इनका दूसरा नाम मेलिनिस्टिक बाघ है, ठीक है। ये विशेष रूप से उड़ीसा के सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में पाई जाती हैं। तो ये सिमलीपाल टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? उड़ीसा में है। ये भी आपको याद रखना, स्टैटिक का प्रश्न बन सकता है। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, भारतीय पेट्रोलियम संस्थान ने हाल ही में किस शहर में प्लास्टिक कचरे को डीजल में बदलने के लिए एक संयंत्र स्थापित किया है? प्लास्टिक कचरे की मदद से, प्लास्टिक कचरे जैसे आपका पॉलीथीन हो गया, प्लास्टिक के खिलौने हो गए, तो इनकी मदद से डीजल में परिवर्तित किया जाएगा। ऐसा एक संयंत्र बनाया है। कहाँ पर बनाया है? लखनऊ में, रांची में, सूरत में या फिर देहरादून में? सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है, देहरादून में इसको बनाया गया है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है ये आपका यहाँ पर जो है EVS pedagogy का प्रश्न है, ठीक है। देखिए, एक शिक्षक अगर अपने छात्रों को पेड़ों के संरक्षण के प्रति संवेदनशील बनाना चाहता है तो निम्न में से कौन सी सर्वाधिक उपयुक्त रणनीति होगी? यानी कि पेड़ों को बचाने के लिए एक शिक्षक जो है वो छात्रों से कह रहा है, तो कौन सी ऐसी एक्टिविटी करे जिससे कि छात्र पेड़ों को बचाने के प्रति जागरूक हो सकें। आइए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन देखिए, कक्षा में बहस आयोजित करना, समूह चर्चा करना, पोस्टर बनाना या फिर बच्चों को एक पौधे को अपनाने और पोषित करने में मदद करना। यानी कि बच्चों को कह दो भैया देखो एक पौधा सब लोग लगाएंगे, उसका पोषण करेंगे, उसका ध्यान रखेंगे। तो सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यही बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर बच्चों को आप चाहते हैं कि बच्चे पर्यावरण के प्रति जागरूक हो सके, पेड़ पौधों के प्रति जागरूक हो सके, तो उनको कहेंगे कि भाई देखो आज जो है सभी बच्चे अपने घर पर जाएंगे और एक पौधा अपने घर पर लगाएंगे, उसका देखरेख करेंगे जब तक वो बड़ा नहीं हो जाता है। तो इससे क्या होगा, बच्चे जो है वो पौधे और पर्यावरण के प्रति जागरूक होंगे। उनको बताएंगे कि पौधे हमें ऑक्सीजन देते हैं, हमसे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, पारिस्थितिकी संतुलन बनाने में वो मुख्य रूप से मदद करते हैं। इस तरह बच्चों को बताया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, तो घरेलू पशुओं मवेशियों से इष्टतम उत्पादन प्राप्त करने के लिए डैश और डैश को उनके समग्र विकास और प्रदर्शन के लिए आश्रम में आवश्यकता है। मतलब कि अगर घरेलू पशु हैं, जैसे मवेशी हैं आपके, वहाँ उनसे आप दूध प्राप्त करते हैं, तो इष्टतम उत्पादन यानी कि अच्छा दूध प्राप्त करने के लिए, अच्छा उत्पाद प्राप्त करने के लिए आपको उनके लिए क्या-क्या व्यवस्था करनी पड़ेगी, यह आपसे पूछा गया है। फिल इन द ब्लैंक्स में आपको वही व्यवस्था भरनी है। देखिए, मनोरंजन, भोजन और आरामदेह बिस्तर। अब उनको मनोरंजन की थोड़ी आवश्यकता है। गाय के सामने आप बीन बजाएंगे तो भैया वो बहुत अच्छा दूध देगी, या फिर गाय के सामने ढोल बजाएंगे तो बहुत अच्छा दूध देगी, तो ये गलत हो जाएगा।
स्थान, चारा और पानी, यही तीन चीज़ें मुख्य रूप से आवश्यक होती हैं मवेशियों के लिए। उनको रहने के लिए बेहतर स्थान दीजिए, उनको खाने के लिए चारा दीजिए और पीने के लिए पानी दीजिए। बस इतना ही आप करेंगे तो आपको आराम से वह इष्टतम उत्पाद आपको मिलेगा उनके द्वारा, मवेशियों के द्वारा। खुला क्षेत्र, खिलौने और पानी, अब खिलौने तो बच्चों को चाहिए, ठीक है, जानवरों को खिलौने तो चाहिए नहीं। ऑप्शन डी है नन ऑफ the above, तो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। स्थान, चारा और पानी, ये तीन चीज़ें मिलती रहेंगी तो वे आपको इष्टतम उत्पाद देते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, आवास व्यवस्था की उस प्रकार का नाम बताइए इसमें जानवरों को विपरीत दिशा में शेड में बांधा जाता है, शेड की सफाई और गायों का दूध दोहना आसान हो जाता है और रोगों की संभावना भी कम रहती है, उस प्रणाली को क्या कहते हैं? ये प्रीवियस ईयर पूछा गया क्वेश्चन है, आपके इसी में पूछा गया था वर्ग तीन के एग्जाम में, एज it is प्रश्न हम आपके लिए लेकर के आए हैं। नहीं तो कहो सर ये आप क्या पढ़ाने लगे हो, तो भाई प्रीवियस ईयर का पेपर उठाकर देख लेना, ये सारे प्रश्न वहाँ से आपसे पूछे गए हैं। कृषि के प्रश्न, एग्रीकल्चर के प्रश्न आते हैं, ठीक है। तो अगर जो पशु हैं उनको इस तरह से बांधा जाए कि विपरीत दिशा में, यानी उनका एक का मुंह इधर रहे, एक का मुंह इधर रहे, तो इस प्रणाली को हम क्या कहते हैं? इससे क्या होता है, इनको गाय है अगर तो उसका दूध दोहने में आपको आसानी हो जाएगी। दूसरी बात, रोगों का संचरण नहीं होगा। अगर ये एक दूसरे की तरफ मुँह करके खड़े रहेंगे तो मान लीजिए इसको जुकाम है तो इसको भी हो जाएगा, ठीक है। तो इससे रोगों का संचरण भी कम होता है और जो है दूध दोहने में भी आसानी होती है। तो कौन सी ये ऐसी विधि है? आवास की पूंछ से पूंछ प्रणाली, आवास की हेड टू हेड प्रणाली, ओपन हाउसिंग सिस्टम या फिर इनमें से कोई नहीं। आपको क्या लगता है? सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है, पूंछ से पूंछ प्रणाली, यानी कि इस तरह से गाय को बांधेंगे। अब ड्राइंग पर मत जाना भैया, ठीक है। इसकी पूंछ इधर रहेगी और ये जो गाय रहेगी इसकी पूंछ इधर रहेगी, तो इसको हम पूंछ से पूंछ प्रणाली कहते हैं, जिससे कि आसानी से ये सारे कार्य हो सकते हैं। हेड टू हेड प्रणाली का अर्थ है सिर और सिर दोनों का सिर सामने रहे, सिर सामने रहेगा तो इसको कोई बीमारी है तो वो इसको भी हो जाएगी, तो ये भी गलत है। ओपन हाउसिंग सिस्टम का मतलब है कि एक बड़ा सा बाड़ा बना दिया और इसमें सारे पशु बिठा दिए, चाहे कैसे भी बैठे हों, तो इससे भी जो है रोगों को फैलने की संभावना ज़्यादा रहती है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। कुल मिलाकर के ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही होगा। अगला देखिए, कन्या भ्रूण हत्या को किस वर्ष अधिनियम बना करके प्रतिबंधित किया गया था? तो इसमें अलग-अलग अधिनियम बने हैं, सारे अधिनियम आपको हम बता देते हैं। तो चलिए देख लेते हैं ऑप्शन 2004, 2006, 2008 या फिर 2003। सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। 2003 में यह अधिनियम बनाया गया था। शुरुआत से लेकर के चलते हैं अंग्रेजों के ज़माने से। तो सबसे पहले कन्या भ्रूण हत्या रोकने के लिए महिला शिशु हत्या रोकथाम अधिनियम 1870 ब्रिटिश सरकार ने पारित किया था। पहली बार कब? 1870 में। लेकिन 1870 तो अपने ऑप्शन में नहीं है तो इसको छोड़ देंगे। उसके बाद उन्नीस सौ चौरानवे में भारत सरकार के द्वारा इसका क्रियान्वयन शुरू किया गया, पर उन्नीस सौ चौरानवे भी अपने ऑप्शन में नहीं है तो इसको भी छोड़ देंगे। लेकिन यहाँ पर 2003 में इस अधिनियम में संशोधन करके ज़्यादा कारगर बनाया गया, तो 2003 अपने ऑप्शन में है, तो यही अपना आंसर हो जाएगा। 2003 में भारत सरकार ने इसको और अधिक कारगर बनाने के लिए इसमें कुछ संशोधन किए थे। अगला देखिए, नमक का सूत्र क्या है भाई, इसको तो सब लोग कमेंट करेंगे, पहले सब लोग कमेंट कीजिए, जितने भी लोगों को पता है, अगर थोड़ा भी पढ़े होंगे आप तो बता सकते हैं कि नमक का सूत्र क्या होता है।
चलिए कमेंट कर लिया, आइए देखते हैं option H two O, N A C L, C O two या फिर एच सी एल। आइए आंसर देखिए, सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। एन ए सी एल जो है वो आपका नमक का सूत्र होता है, साधारण नमक का सूत्र होता है। अब बताइए एच सी एल किसका सूत्र होता है? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का सूत्र एच सी एल होता है। सी ओ टू किसका होता है ये कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए अभी तुरंत। और एच टू आप जानते हैं पानी का सूत्र एच टू होता है, सी ओ टू का सूत्र क्या है वो आप मतलब सी ओ टू का नाम क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, अगला प्रश्न देखिए, विटामिन ए की खोज कब की गई थी? आपको पता है विटामिन की खोज का श्रेय सी एम फंक को जाता है, लेकिन विटामिन ए की खोज किसने की थी और कब की थी बताइए। 1910 में, 1912 में, 1914 या 1915 में। आंसर की बात करें सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 1912 में इसकी खोज की गई थी। अब किसने इसकी खोज की थी आइए देख लेते हैं। तो विटामिन ए की खोज ब्रिटिश वैज्ञानिक सर फेडरिक ऑफिस फेडरिक ऑफिस ने 1912 में की थी। उन्होंने इसे रेटिनॉल नाम दिया था। तो इनके द्वारा नाम क्या दिया गया था? रेटिनॉल नाम दिया गया था। 1912 में इसकी खोज की गई थी। और वैसे आप जानते हैं प्रोटीन जो आपका विटामिन है इसकी खोज का श्रेय सी एम फंक को जाता है। अगला देखिए प्रश्न नंबर 15 आपके सामने है। पूरे 30 प्रश्न रहेंगे और आपको बताना रहेगा कि कितने नंबर आपके आए हैं। देखिए प्रश्न नंबर 15 है, विश्व अंतरिक्ष सप्ताह किस वर्ष से मनाया जाता है, किस वर्ष से शुरू किया गया था विश्व अंतरिक्ष सप्ताह? 1990, 1995, 2004 या फिर 1999। ये भी पी वाई क्यू क्यू है आपका, प्रीवियस ईयर में पूछा गया प्रश्न है। आइए आंसर देखिए, सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। 1999 से विश्व अंतरिक्ष सप्ताह मनाना शुरू किया गया था। अब ये फैक्ट वाले प्रश्न है, इसके बारे में ज़्यादा जानकारी देने की आवश्यकता नहीं है। जहाँ पर हमें लगेगा कि हाँ इसके बारे में जानकारी पूरी देनी है वो हम आपको देते हुए चलेंगे। देखिए किस भारतीय वैज्ञानिक को वायुगतिकी और एरोस्पेस डिजाइन की विशेषज्ञ के रूप में जाना जाता है? ये भी आपका प्रीवियस ईयर में पूछा गया प्रश्न है। अरुण पिल्लई, हिमा कोहली, आस्था सोनी या फिर तुमकुर सीतारमैया प्रहलाद, किसको जाना जाता है वायुगतिकी और एरोस्पेस डिजाइन के लिए? सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, तुमकुरु सीतारमैया प्रहलाद को जाना जाता है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 17 आपके सामने है। निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस पूरी तरह से मानव जनित है, यानी कि मानवों के द्वारा निर्मित तो नहीं कहेंगे लेकिन मानवों मानवों के द्वारा यह निकाली जाती है, कौन सी ऐसी ग्रीन हाउस गैस है? जलवाष्प, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर नाइट्रस ऑक्साइड। तो इसमें सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो मानव जनित होती है, यानी कि मानव जब सांस लेता है तो भाई ऑक्सीजन लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है, ठीक है। तो मानवों के द्वारा निकाले जाने वाली गैस कौन सी है? तो मानव जनित गैस कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगी। बाकी आप मीथेन तो देते नहीं है, ना ही आप जलवाष्प देते हैं, ना ही आप नाइट्रस ऑक्साइड को निकालते हैं, पर कार्बन डाइऑक्साइड जो है आपके द्वारा उत्सर्जित की जाती है। देखिए ग्रीन हाउस गैसें क्या होती हैं? तो ग्रीन हाउस गैसें एक तरह की गर्म गैसें हैं जो वायुमंडल की गर्मी के लिए जिम्मेदार हैं। इनमें जलवाष्प हो गया, मीथेन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये सारी गैसें ग्रीन हाउस गैसों के अंतर्गत आती हैं।
ग्रीन हाउस से आपका एक प्रश्न कंफर्म है, एक से दो प्रश्न भी हो सकता है ग्रीन हाउस प्रभाव से आपका आएगा, इसीलिए हर वीडियो में हम ग्रीन हाउस के बारे में कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा बताते हैं। देखिए ग्रीन हाउस प्रभाव किसके कारण होता है, किस वजह से ग्रीन हाउस का प्रभाव होता है। अब थोड़ा सा फंसा करके आपसे प्रश्न पूछ सकते हैं। देखिए जैसा आप इस ऑप्शन में देखेंगे, वातावरण में ऑक्सीजन की वृद्धि हो जाए, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि हो जाए, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की कमी हो जाए, या फिर वातावरण में ऑक्सीजन की कमी हो जाए, किसकी वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट होगा? तो आप जानते हैं गर्मी पैदा करने वाली गैस कौन सी है, कार्बन डाइऑक्साइड। अगर ये कार्बन डाइऑक्साइड CO2 की वृद्धि वातावरण में हो जाएगी तो यहाँ पर क्या होगा, ग्रीन हाउस इफेक्ट होगा, क्योंकि वातावरण में गर्मी बढ़ जाती है। ठीक है, देखिए सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि वातावरण में हो जाएगी तो ग्रीन हाउस इफेक्ट होगा। देखिए पेडागॉजी का प्रश्न देख लीजिए, बीच बीच में पेडागॉजी के प्रश्नों को भी हमने रखा है। शिक्षक अपने कुछ छात्रों को असाधारण रूप से उज्जवल और बुद्धिमान पाता है, शिक्षक उन्हें कैसे पढ़ाएंगे? यानी कि देखिए मान लीजिए 50 छात्रों की एक मतलब क्लास है जिसमें से 10 ऐसे छात्र हैं जो बहुत ही उज्जवल भविष्य उनका, तेज है, बुद्धि में दिमाग में हर तरह से तेज है, तो जो टीचर है वो उनके लिए क्या करेगा, कैसे उनको पढ़ाएगा? उच्च कक्षाओं के साथ, अब ऐसा कोई कक्षा 9 वाला छात्र है बहुत अच्छा पढ़ रहा है तो उसको कक्षा 12 में बिठा दें, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं करेंगे। समृद्ध पाठ्यक्रम का उपयोग करके उनकी इच्छा के अनुसार, उनकी इच्छा के अनुसार नहीं चलेंगे। ऐसा नहीं सर हम सबसे तेज हैं, जो हम कहेंगे वही आप पढ़ाओगे, ये भी गलत हो जाएगा। बाकी कक्षा के साथ उनको रख देंगे, ये भी ठीक नहीं रहेगा कि बा-, बाकी कक्षा जैसे चल रही है, अगर बाकी कक्षा स्लो चल रही है तो उनको भी स्लो चलाओ, ऐसा बिल्कुल नहीं रहेगा। लेकिन आप एक काम कर सकते हैं, ऑप्शन नंबर बी सही होगा, समृद्ध पाठ्यक्रम का उपयोग करके उनके लिए जो है समृद्ध पाठ्यक्रम ले आएंगे, उनके लिए अलग से पाठ्यक्रम लेकर के आएंगे, जिससे कि वो और तेज़ी से कार्य कर सकें और उनका दिमाग तेज हो सके, कुछ अदर एक्टिविटी उनको कराएंगे। ठीक है, अगला देखिए प्रश्न नंबर 20 आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन प्रेरित शिक्षण का संकेत है? प्रेरित शिक्षण का संकेत का मतलब होता है कि मान लीजिए आपने कुछ पढ़ाया और बच्चों के दिमाग में तुरंत समझ में आ गया, तो वो क्या प्रेरणा करेंगे आपसे, ठीक है, या फिर नहीं समझ में आया तो वो क्या प्रेरणा आपसे करेंगे, यह प्रश्न पूछा जा रहा है। चलिए देखते हैं। कक्षा के छात्रों में अधिकतम उपस्थिति के लिए छात्रों द्वारा प्रश्न पूछा जाना, ये प्रेरित शिक्षण का आपका संकेत हो जाएगा, या फिर कक्षा में पूर्ण शांति या गृह कार्यों की पूर्ति, कौन सा प्रेरित शिक्षण का आपका उदाहरण होगा? सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है, छात्रों के द्वारा प्रश्न पूछना। अगर आप, आप पढ़ा रहे हैं और आपका जो पढ़ाने का स्टाइल है वो बच्चों को समझ में आ रहा है, बच्चों को प्रेरणा आपसे मिल रही है, तो फिर वो आपसे प्रश्न पूछेंगे। अगर उनको समझ में नहीं आ रहा है तब भी वो आपसे प्रश्न पूछेंगे। तो ये प्रेरित शिक्षण का एक उदाहरण होता है, एक संकेत होता है। अगर बच्चे शांत हैं तो समझ लीजिए या तो उनको बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है या फिर पूरा समझ में नहीं आ रहा है, यानी कि उनको आपसे प्रेरणा नहीं मिल रही, वो आपसे इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं। ठीक है, अधिकतम उपस्थिति हो रही है उसका प्रेरित शिक्षण से कोई लेना देना नहीं है। गृह कार्य तो आप देते ही हैं, वो उनका कार्य है, वो करके आएंगे, उससे भी प्रेरित शिक्षण से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन अगर छात्र प्रश्न पूछ रहे हैं इसका मतलब वो आपसे कुछ ना कुछ प्रेरणा लेकर के ही पढ़ रहे हैं, जिससे उनके मन में कोई सवाल आ रहे हैं वो आपसे पूछ रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, ईवीएस कक्षा में इसके फोल्डिंग प्रक्रिया को संदर्भित करता है जहां शिक्षक, यानी इसके फोल्डिंग क्या होता है, इसके फोल्डिंग जो है किस तरह की प्रक्रिया को संदर्भित करता है। इसके फोल्डिंग का अर्थ होता है, मान लीजिए कोई छात्र पढ़ रहा है, ठीक है, और आप पढ़ा रहे हैं, छात्र कहीं पर फंस जाता है, किसी सवाल में फंस जाता है, तो आप उसको थोड़ा सा मदद कर देते हैं, इसी को इसके फोल्डिंग कहते हैं, ठीक है। तो मदद करना को हम इसके फोल्डिंग कहते हैं, लेकिन थोड़ी सी ही मदद की जाएगी, ऐसा नहीं कि उसको वो सवाल नहीं आ रहा है आप पूरी गाइड उसको पकड़ा देंगे, बोल देंगे ले भाई तू आराम से लगा लेना घर पर जा करके, इसे इसके फोल्डिंग नहीं कहेंगे। थोड़ी सी आप अगर मदद करते हैं जिससे कि बालक आगे बढ़ सके, उसे हम इसके फोल्डिंग कहते हैं। चलिए देख लीजिए, छात्रों को बार बार अभ्यास करने, अब अभ्यास हमने आपसे कहा था, अभ्यास आ जाए, रटना आ जाए, याद करना आ जाए, नेगेटिव सेंस देता है, तुरंत आपको गलत कर देना है, ठीक है। अगला, अच्छे अंक प्राप्त करने में मदद करता है, सीखने को बढ़ाने के लिए शिक्षार्थियों को अस्थायी सहायता देता है, तो यही आपका सही हो जाएगा, अस्थायी सहायता देगा शिक्षक, इसी को हम इसके फोल्डिंग कहते हैं। अस्थायी का मतलब है कि थोड़ी बहुत सहायता दे देगा, अब ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से उसको नंबर ही दे देगा कि चल सवाल नहीं कर पा रहा भाई तो कोई बात नहीं, हम तुमको पूरा नंबर दे दे रहे हैं, ऐसा भी नहीं करेगा, अस्थायी मदद करेगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करते हैं। देखिए ये प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, आपके प्रीवियस ईयर से ये प्रश्न पूछा गया है। देखिए 2022 वाले एग्जाम में, इनमें से किसकी पूजा हड़प्पा के लोग नहीं करते थे? हिस्ट्री का प्रश्न पूछ लिया, लेकिन सिंपल प्रश्न है, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता के लोग किसकी पूजा नहीं करते थे? प्रकृति की, देवी की, इंद्र की या फिर पशुपति की? आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जो हड़प्पावासी थे वो इंद्रदेव की पूजा नहीं करते थे, ठीक है ना। बाकी प्रकृति देवी की और प्रकृति की और पशुपति की पूजा करते थे। अब ये पशुपति कौन थे, आइए देख लेते हैं। ये प्रश्न पूछा गया कि पशुपति जो है किसको दर्शाया गया है पशुपति के रूप में। तो हड़प्पावासी मुख्यतः पशुपति देव जो आदि शिव थे, शिव का जो आदि शिव यानी पुराने शिव जो थे उन्हें पशुपति मानते थे, उन्हीं का रूप था। मातृदेवी शक्ति, पीपल और नीम के पेड़ के साथ साथ सूर्य, अग्नि और पृथ्वी, जल की भी पूजा किया करते थे। तो सारे ऑप्शन हमने आपको बता दिए हैं, ये ऑप्शन देख लीजिए, सूर्य, अग्नि, पृथ्वी, जल, शक्ति, पीपल, नीम और पशुपति, इन लोगों की पूजा हड़प्पावासी किया करते थे, इंद्र की पूजा नहीं होती थी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस, भारत किस देश के बाद गन्ने का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है? देखिए ब्राजील, चीन, जापान, अमेरिका। तो सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन कहाँ पर होता है? ब्राजील में होता है, आप सबको पता है, ठीक है। तो ब्राजील के बाद भारत दूसरे स्थान पर है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर चौबीस है आपके सामने, दूध में पाया जाने वाला कार्बोहाइड्रेट कौन सा है? कौन सा कार्बोहाइड्रेट दूध में पाया जाता है? ग्लूकोज, फ्रक्टोज, स्टार्च या फिर लैक्टोज। आइए आंसर देखें, सही आंसर ऑप्शन नंबर डी आपका हो जाएगा। जो लैक्टोज है वो दूध में पाया जाता है और यही दूध में पाया जाने वाला का, जो है कार्बोहाइड्रेट होता है। अब एक ट्रिक आपको बता देते हैं, कहीं पर भी आपको लैक्ट शब्द दिख जाए तो समझ लेना वो दूध से संबंधित है, ठीक है। आपको क्वेश्चन में लैक्ट शब्द दिख रहा है तो समझ लेना ऑप्शन में वही आंसर होगा जिसमें दूध के बारे में बताया गया। जैसे लैक्ट मतलब दूध में होता है, ठीक है। लैक्टोज की जो है प्रोटीन पाई जाती है किसमें? कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है दूध में, लैक्टोज हो गया। लैक्टोमीटर से क्या करते हैं? लैक्टोमीटर से दूध की शुद्धता को मापते हैं, ठीक है। लैक्टिक एसिड किससे बनता है? दूध से बनता है। तो जहां पर भी आपको लैक्ट शब्द मिल जाए समझ लीजिए उसका संबंध दूध से है।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 देखिए। अब ये आईपीएल वाला प्रश्न उस समय पूछा गया था, आईपीएल 2021 में ऑरेंज कैप किसने जीती, जब 2022 में आपका एग्जाम हुआ था। अब 2025 में आपका 2024 लास्ट तक आपका एग्जाम होगा, तो 2024 के आईपीएल से प्रश्न बन सकते हैं। तो यहाँ पर हमने उसको कवर किया है। पिछली बार पूछा था आईपीएल 2021 में ऑरेंज कैप किसने जीती थी, अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि 2024 में ऑरेंज कैप किसने जीती थी। तो चलिए देख लेते हैं ऑरेंज कैप होती क्या है, क्यों दी जाती है, पर्पल कैप क्या होती, क्यों दी जाती है, किसने जीती, सारी जानकारी आपको देते हैं। विराट कोहली, मोहम्मद शमी, ऋषभ पंत या फिर केन विलियमसन, किसे ऑरेंज कैप मिली थी? सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, विराट कोहली को ऑरेंज कैप दी गई। अब ये ऑरेंज कैप क्या होती है, तो आईपीएल जो आपका होता है आईपीएल, इस आईपीएल में जो सबसे ज़्यादा रन बनाता है पूरे आईपीएल में उसे ऑरेंज कैप दी जाती है, जो सबसे ज़्यादा विकेट लेता है उसे पर्पल कैप दी जाती है। तो चलिए देख लेते हैं विकेट किसने लिए और रन किसने बनाए। तो रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के विराट कोहली ने 15 मैचों में 741 रन बनाकर ऑरेंज कैप जीती थी। यह करंट अफेयर का आपका एक प्रश्न क्लियर हुआ। इसके बाद में यह दूसरी बार था जब विराट कोहली ने ऑरेंज कैप जीती है आईपीएल के इतिहास में। उसके बाद पर्पल कैप की बात करते हैं तो 24 विकेट लेकर के हर्षल पटेल ने पर्पल कैप अपने नाम की। तो ये करंट अफेयर का दूसरा प्रश्न आपका इसी में क्लियर हो गया। तो हर्षल पटेल को पर्पल कैप मिली है, इन्होंने विकेट सबसे अच्छे लिए हैं। विराट कोहली को ऑरेंज कैप मिली है, उन्होंने सबसे अच्छे रन बनाए हैं। चलिए अगला देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 26, साइट पर बच्चों को डैश के लिए पर्याप्त अवसर और समय दिए जाने की आवश्यकता है। साइट का अर्थ है आप बच्चों को कहीं घुमाने ले गए, मान लीजिए बच्चों को आप चिड़ियाघर घुमाने ले गए, ठीक है, तो उनको किस कार्य के लिए अधिक समय देने की आवश्यकता पड़ेगी? अवलोकन और अन्वेषण के लिए, आवेगी निर्णय के लिए, तर्कसंगत निर्णय के लिए या फिर कोई नहीं। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अवलोकन और अन्वेषण के लिए। तो वो बच्चे हर चीज़ को देख सकें, उसको समझ सकें, उसको कॉपी में नोट कर सकें, इसके लिए जो है समय देने की आवश्यकता रहती है। ऐसा नहीं कि आप चिड़ियाघर ले गए और बच्चों को जो है वहाँ पर शेर के सामने खड़ा कर दिया, ठीक है, बोला भैया आपके सामने 5 सेकंड का समय है, शेर देख लो और चलो। ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आपने शेर के सामने खड़ा किया है तो फिर शेर के बारे में उनको बताइए कि देखो ये शेर है, ये जंगल का राजा होता है, अगर बाल है उसके सिर पर तो ये बब्बर शेर है, नॉर्मल शेर होता है, ये शेरनी है, ठीक है, इसका रासायनिक नाम ये है, इसका वैज्ञानिक नाम ये है, ठीक है। तो इस तरह की पूरी जानकारी देते हैं, इसी को हम अवलोकन और अन्वेषण कहते हैं। तो इसके लिए विद्यार्थियों को समय देने की आवश्यकता रहती है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। 27 देखिए, वायुमंडल की किस परत में खराब ओजोन पाई जाती है? तो अभी तक आपको ओजोन परत के बारे में पूरी जानकारी हमने दी थी। खराब ओजोन के बारे में बहुत कम लोगों को पता होगा, लेकिन क्योंकि ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया प्रश्न है तो आइए बताते हैं खराब ओजोन कहाँ पर पाई जाती है और उसे खराब ओजोन क्यों कहते हैं। देखिए, क्षोभ मंडल में पाई जाती है, समताप मंडल में, ताप मंडल में या फिर मध्य मंडल में। तो समताप मंडल में आपको पता है ओजोन परत अपनी पाई जाती है जो कि अच्छी ओजोन होती है, ठीक है ना, जो पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती है। और अगर हम बात करें खराब ओजोन कहाँ पर पाई जाती है तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि क्षोभ मंडल में खराब ओजोन पाई जाती है। अब ये क्षोभ मंडल कहाँ तक होता है आइए देख लेते हैं। तो वायुमंडल की क्षोभ मंडल परत में खराब ओजोन पाई जाती है। क्षोभ मंडल पृथ्वी की सतह से लगभग 6 मील ऊपर तक होता है। तो 6 मील की ऊंचाई तक का जो भाग होता है उसे हम क्षोभ मंडल के अंतर्गत रखते हैं।
क्षोभ मंडल में मौजूदा ओजोन वायु प्रदूषक है और सांस लेने के लिए हानिकारक है। इसे खराब ओजोन कहा जाता है क्योंकि यह अन्य अणुओं के साथ आसानी से प्रतिक्रिया करती है और जीवित जीवों के लिए जहरीली होती है, जो क्षोभ मंडल में ओजोन पाई जाती है, इसलिए इसे हम खराब ओजोन कहते हैं। तो पता चल गया आपको कहाँ से कहाँ तक खराब ओजोन पाई जाती है और जो अच्छी ओजोन है वो समताप मंडल में पाई जाती है। देखिए, वह सिद्धांत जो यह मानता है कि प्लेटें अधिक गतिशील मेंटल पर चढ़ती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप एक दूसरे के संपर्क में आने से भूपर्पटी में तनाव होता है, इस सिद्धांत को हम क्या कहते हैं? तो यहाँ पर बताया जाता है कि भूकंप कैसे आता है। तो एक सिद्धांत है जिसमें बोला गया, देखो जो पृथ्वी है वो कई सारी प्लेटों से मिलकर के बनी हुई है। अब जब एक प्लेट दूसरी प्लेट के ऊपर गतिमान होती है, गति करती है, चढ़ती है, तो ऐसे में जो तनाव उत्पन्न होता है, इस तनाव की वजह से पृथ्वी पर भूकंप आ जाता है। तो इस सिद्धांत को हम क्या कहते हैं, चलिए देख लेते हैं। प्लेट विवर्तनिक सिद्धांत, आपदा का सिद्धांत, भूकंप का सिद्धांत या फिर प्राकृतिक आपदा का सिद्धांत। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इस सिद्धांत को हम प्लेट विवर्तनिक सिद्धांत कहते हैं। इसके बारे में कुछ जानकारी आपको दे देते हैं क्योंकि यहाँ से प्रश्न बन सकता है। तो प्लेट विवर्तनिक सिद्धांत को मैकेंजी, मॉर्गन और पार्कर ने उन्नीस सौ सड़सठ में बनाया था, प्रतिपादित किया था प्लेट विवर्तनिक सिद्धांत, जिसमें उन्होंने बताया था कि प्लेटों को एक दूसरे के ऊपर चढ़ने से भूकंप आते हैं। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर उनतीस आपके सामने है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पर्यावरण के निर्जीव घटक को संदर्भित करता है? जिनमें जीव नहीं होते हैं, जिनमें जीवन नहीं होता, उन घटक को कौन सा शब्द बताता है? जैविक घटक, अजैविक घटक, मूर्त घटक या फिर इनमें से कोई नहीं। सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी अजैविक घटक। जिनमें जीवन नहीं होता है उन्हें हम अजैविक घटक कहते हैं। कौन कौन से होते हैं देख लीजिए। तो पर्यावरण की निर्जीव घटकों को अजैविक कारक कहते हैं। अजैविक कारकों में चट्टानें, पानी, मिट्टी, प्रकाश आदि जो चीज़ें हैं वो आपकी अजैविक घटक के अंतर्गत आती हैं। आज का आखिरी प्रश्न देख लेते हैं। किस क्षेत्र में आप आदिवासियों को पारंपरिक कुमेरी खेती करते पाएंगे जो हाल ही में खबरों में रही थी? तो पिछली बार आपका अरुणाचल प्रदेश वाला पूछा गया था, अब इस बार चर्चा में रही है कुमेरी खेती। तो कुमेरी खेती किस राज्य के लोगों के द्वारा की जाती है, किस राज्य के आदिवासियों के द्वारा की जाती है? ऑप्शन देख लेते हैं, पूर्वोत्तर भारत, दक्षिण भारत, पश्चिमी घाट या फिर पूर्वी घाट। आंसर की बात करें, सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पश्चिमी घाट में जो है कुमेरी खेती की जाती है। देखिए तो गोवा में, गोवा जहाँ तक जहाँ जहाँ है आपका, गोवा के सप्तरी जिले के ये भोपाला हो जाएगा, ठीक है। भोपाला गांव में टेराकोटा कलाकृतियां पाई गई हैं जो इस क्षेत्र में ऐतिहासिक रूप से अपनी जानी जाने वाली पारंपरिक कुमेरी कृषि पद्धति के बारे में जानकारी देती हैं। कुमेरी का अर्थ है कटाई छटाई वाली कृषि। तो गोवा में ये पहले कृषि की जाती थी, अब तो गोवा में बीच ही बीच दिखाई देते हैं, ठीक है ना। पहले यहाँ पर जो है इस तरह की कृषि की जाती थी, ऐसा ऐतिहासिक प्रमाण अभी हाल ही में मिला है। ये आपके करंट का प्रश्न है, याद रखिएगा। कुमेरी खेती कहाँ से संबंधित है? गोवा यानी पश्चिमी घाट से संबंधित है, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे। बताइए वीडियो कैसा लगा भाई, सबसे पहले कमेंट कीजिए कितने नंबर आपके आए। उसके बाद में इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो पहले लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों के पास में जो लोग वर्ग तीन की तैयारी कर रहे हैं और क्वालिफाई होना चाहते हैं।
चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए, जिससे कि सारी वीडियो आप तक पहुंच सके। नीचे Telegram चैनल की लिंक दी गई है, Success Junction Live के नाम से Telegram चैनल है, आप सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर जाकर के जो है आप बहुत सारी study material free of cost वहाँ पर उपलब्ध हैं, आप वहाँ से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारी किताबों के पीडीएफ वहाँ पर उपलब्ध हैं, जैसे राकेश यादव सर के क्लास नोट्स आपको वहाँ पर मिल जाएंगे फ्री में, नीतू मैम की इंग्लिश की बुक आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगी, एनसीईआरटी के नोट्स आपको मिल जाएंगे, तो वो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, बाकी इससे पहले हम गणित पेडागॉजी की एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं भाई, उसको भी जा करके देख लेना, कल ही ये वीडियो अपलोड की है। ठीक है, और सीडीपी की चार वीडियो और ईवीएस की चार वीडियो अपलोड हो चुकी हैं। सारी वीडियो इसी तरह से एक एक प्रश्न के बारे में पूरी जानकारी हमने दी है, वो वीडियो भी आपको पसंद आएंगी। अब आपको प्लेलिस्ट यहाँ पर दिखने लगी होगी ऊपर, इस प्लेलिस्ट पर क्लिक करके सारी वीडियो आप जा करके देख सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं, इस वीडियो को शेयर कर देना एक नई वीडियो में जो कि शाम को आएगी सीडीपी की। ठीक है, इंग्लिश की भी हम वीडियो अपलोड कर चुके हैं, उसे भी आप देख लेना। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।